V-Guard presents कौन जीत रहा है, co powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।
क्या राजनीति में एंट्री की वजह आपके पिता हैं या दादाजी हैं?
हम राजनीति में इंडिपेंडेंटली एक इंडिपेंडेंट डिसीजन भी मान न्यू एक एम वाई समीकरण एस्टैब्लिश किए हैं जहां वो महिलाओं को और युवाओं को लेके साथ चलना चाहते।
एनडीए एक मुद्दा बड़ा जोर शोर से उठाता है, परिवारवाद।
पढ़े लिखे, ऐसा नहीं है कि हम नाइन्थ फेल हैं या टेंथ फेल हैं और हम राजनीति कर रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं पंकज कुमार। TV9 की यात्रा Samastipur पहुंची है। जी हां, Samastipur हाई प्रोफाइल सीट इसलिए भी बन चुका है क्योंकि 25 साल की shambhavi chaudhary यहां से उम्मीदवार हैं, एनडीए की प्रत्याशी हैं और अगर पार्टी की बात करें तो एलजेपी रामविलास पासवान की पार्टी से ये चुनाव लड़ रही हैं। वैसे चुनावी राजनीति से इनका रिश्ता काफी पुराना है क्योंकि ये तीसरा जनरेशन है जो कि पॉलिटिक्स में उतरा है। इनके दादाजी 9 बार विधायक रहे और कई बार मंत्री भी रहे। पिता इनके वर्तमान सरकार में JDU से मंत्री हैं। जी हाँ, मैं दादा महावीर चौधरी जी की बात कर रहा हूं और पिता ashok chaudhary की बात कर रहा हूं। अब 25 साल की शांभवी ने Samastipur से राजनीति में एंट्री की है, तो अब उनसे हम समझने का प्रयास करेंगे कि आखिरकार इतने कम उम्र में इन्होंने एलजेपी रामविलास की पार्टी से Samastipur ही क्यों चुना, आखिरकार Samastipur में विशेष दिलचस्पी की वजह क्या है। पहले तो मैं आपको welcome करता हूं TV9 पे।
सबसे पहले तो <laughs>
आप ये बताइए कि इतने कम उम्र में राजनीति और उसके बाद Samastipur का चुनाव, कोई खास वजह?
हम्म हम्म अ, सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका और आपके चैनल का। अ, राजनीति में रुचि हमें शुरू से ही रहती, जैसा आपने कहा कि हमारे <clears throat> पिताजी, हमारे दादाजी राजनीति में थे और बचपन से ही हमने अ, उनको अपने क्षेत्र के लोगों की सेवा करते हुए देखा है। हमने देखा है कि कैसे अ, राजनीति में वो मतलब कहते हैं ना, representative of the people, by the people and for the people होते हैं, कैसे वो लोगों को आगे लेके चलते हैं। तो आप जिस इन्वायरमेंट में पले बड़े हो उसका इम्पैक्ट पड़ता ही पड़ता है, वो आपको अफेक्ट करता ही करता है। और हम भी नेचुरली उससे बहुत अफेक्टेड थे और बचपन से ही सोचते थे कि जब बड़े होंगे तो हमको भी कुछ ऐसा ही करना है। और ये चीज़ बता दिया गया था कि देखो हमको राजनीति करना है, कब करना है ये नहीं पता, पर करना डेफिनेटली है। तो ये चीज़ वहाँ से शुरू हुई और इतने जल्दी पॉलिटिकल ब्रेक मिलेगा डेफिनेटली हम नहीं सोचे थे।
अच्छा लग रहा है, अभी फील्ड में है, कम उम्र है, सब बढ़िया चल रहा है।
नहीं, बढ़िया चल रहा है, पर ये बताइए कि एक इतने यंग लाइफ में आप अपनी लाइफ एंजॉय करती होंगी क्योंकि आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है। पॉलिटिक्स में और ख़ास तौर पे इतना हेक्टिक शेड्यूल होता होगा, सुबह उठता होगा, उठना होता होगा, लोगों से मिलना होता होगा, कई सारे लोग घेरे रहते होंगे, क्या इसमें मज़ा आता है या इतना हेक्टिक शेड्यूल आपको लगता है कि सिर्फ अभी चुनाव प्रचार तक का समय है, उसके बाद सब कुछ कूल हो जाएगा? आप परेशान होती हैं या एंजॉय करती हैं?
नहीं नहीं, बहुत इन्जॉय करते हैं, परेशान तो हम कभी नहीं होते। कोई हम लोग के हम लोग से मिलने भी आ, आए थे तो वो हमको बोल रहे थे कि हम पहला ऐसा उम्मीदवार देखें जो पूरे दिन कैंपेन करने के बाद आके भी हंस रही है, खेल रही है, क्योंकि यूजुअली लोग आते हैं गर्म पानी में पैर वैर डाल देते हैं, सर वर दबाते हैं कि अब तो बहुत हो गया, अब कल का दिन है। बट ऐसा मेरे साथ बिल्कुल नहीं है। बचपन से आ, इसी इन्वायरमेंट में रहे हैं, लोगों से कैसे बात करनी है, लोगों से कैसे डील करना है, हमें अच्छा लगता है। In fact off the camera हम आपको बता भी रहे थे कि हम लोग ऐसे इन्वायरमेंट में पले बड़े कि एक दो दिन लोग नहीं दिखे तो टेंशन होने लगता है कि लोग नहीं दिख रहे हैं। तो बहुत इन्जॉय कर रहे हैं और हम ये मानते हैं कि सिर्फ इन्जॉयमेंट ही नहीं है, एक इन्जॉयमेंट के साथ एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो जिम्मेदारी है लोगों के प्रति, उसका भी रियलाइजेशन होता है। जब भी जब हम अपने कॉलेज में थे दिल्ली में, तब भी शुरू से मेहनती हम मानते हैं अपने आप को, मेहनत करते, संघर्ष करते, कभी मेहनत से भागते नहीं हैं। और जहाँ तक रही बात सुबह उठ के कैंपेन में जाने की, तो इतना प्यार और इतना आशीर्वाद मिलता है कि एनर्जी भी वहीं से आता है। जब आप फील्ड में जाते हैं और आप देखते हैं कि लोग के लोगों को आपके प्रति कितना ज़्यादा सम्मान है, कितना समर्थित है लोग आपके प्रति, वो वो ही वहीं से वो एनर्जी भी आता है आगे काम करने का, अगले दिन उठने का, सब एकदम साइकिल में चलता है।
लोगों का समर्पण आपको एनर्जी देता है, लेकिन क्या राजनीति में एंट्री की वजह आपके पिता हैं या दादाजी हैं या दोनों हैं?
आई थिंक आई थिंक उनका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस पड़ा है कि हम uh, बार बार यही कह रहे हैं कि जिस आप फैमिली में होते हैं वैसे इम्पैक्ट पड़ता है, और जिस तरह से uh, जन सेवा किए हैं मेरे पिताजी, मेरे दादाजी, वो एक इम्पैक्ट इम्पैक्टफुल रहा है, इन्फ्लुएंशियल रहा है मेरे डिसीजन मेकिंग में। बट हम राजनीति में इंडिपेंडेंटली एक इंडिपेंडेंट डिसीजन भी मानते हैं, क्योंकि हमको ये हमेशा लगता है कि जन सेवा और मानव सेवा से ऊपर कुछ नहीं होता। आ, हम ये भी जब हम ये कहते हैं तो हम ये भी मानते हैं कि आ, हम एक मेरे मन में कोई लालच, कोई लोभ नहीं है। महादेव के आशीर्वाद से मेरे पास सब कुछ है, उतना है कि हमको राजनीति में अपने कोई फ़ायदे के लिए हम राजनीति में नहीं है। राजनीति में हम सिर्फ और सिर्फ सेवा करने के लिए। और हम ये मानते हैं कि जब आप राजनीति में होते हैं और आपके पास कोई पद होता है तो आपके पास शक्ति भी ज़्यादा होती है ज़्यादा लोगों तक पहुंचने की। सामाजिक कार्यों के माध्यम से तो हम हमेशा ही काम कर रहे थे। राजनीति में आने के पहले भी मेरे दादाजी के नाम पे एक एनजीओ चलता था, उसके थ्रू हम शिक्षा चिकित्सा के क्षेत्र में काम करते थे, महिलाओं के लिए काम करते थे। पटना में रेनबो होम्स करके एक आप कह सकते गरीबों को बच्चों गरीब बच्चों को पढ़ाने का एक स्कूल है जहाँ पे रेसिडेंशियल स्कूल जैसा है, उसके साथ हम काम करते थे।
अलग अलग तरीके से मतलब हमेशा एक अपॉर्चुनिटी खोजते थे कि लोगों के बीच में लोगों की सेवा कर सके। पर राजनीति में आने का मेन मुद्दा यही था कि जब आप राजनीति में होते हो, you're you're an agent of political change. जहाँ पे हम जाना चाहते हैं आ, सदन में, वहाँ पे पॉलिसीज़ डिज़ाइन होती है, पॉलिसीज़ पे बात होता है जो मतलब आपके देश के सैकड़ों लोगों को अफेक्ट करता है, उसमें अपना भागीदारी निभाना, वहाँ जा कर के अपनी बातों को रखना, अपने क्षेत्र की आवाज़ को बुलंदी से रखना, हमको लगता है कि वो जो शक्ति होता है वो भी बहुत ज़रूरी है अगर आप आगे चल के और बड़े स्पेस में सेवा करना चाहते हैं।
एक चीज़ बताइए कि आप बड़े परिवार की बहू हैं, बड़े परिवार की बेटी हैं, क्या आपको लगता है कि इस वजह से फॉर्च्यून ने आपका साथ दिया कि 25 साल में आपको टिकट मिल गया?
नहीं, डेफिनेटली डेफिनेटली ये इम्पैक्ट एक रहा होगा, एक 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 sense of aura create definitely होता है। पर हम ये मानते हैं कि अब जैसे चिराग भैया जिनकी पार्टी से हम लड़ रहे हैं, लोक जनशक्ति पार्टी से, उनका भी ये कहना है कि वो न्यू एक एम वाई समीकरण एस्टैब्लिश किए हैं जहां वो महिलाओं को और युवाओं को लेके साथ चलना चाहते हैं। और हम मानते हैं कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा युवा राजनीति में आए, उतने से ज़्यादा उतने ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को आवाज़ मिलेगा, बुलंदी से उनको अपनी बातों को रखने का मौका मिलेगा और यही एक दूरदर्शी फ्यूचरिस्टिक अप्रोच इन पॉलिटिक्स हो सकता है।
पर एनडीए एक मुद्दा बड़ा जोर शोर से उठाता है परिवारवाद का, आपको लगता है कि ये आरोप आप पे चस्पा होता है?
देखिए, हमको ये लगता है कि जो पॉलिटिक्स, नेपोटिज्म इन पॉलिटिक्स है, वो ऐसा कौन सा प्रोफेशन है जहाँ पे कोई भी बच्चा अपने परिवार के प्रोफेशन से इन्फ्लुएंस नहीं होता है, ये हम पूछ रहे हैं। डॉक्टर्स होते हैं उनके बच्चे डॉक्टर्स बनते हैं, इंजीनियर्स होते हैं उनके बच्चे इंजीनियर्स बनते हैं, बिजनेसेस होता है उनकी विरासत भी उनके ही बच्चों को मिलती है। पर यहाँ पे पॉलिटिक्स और बॉलीवुड ज़्यादा हाईलाइट होता है क्योंकि हम लोग पब्लिक लाइफ में हैं और बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये जन्मसिद्ध अधिकार है कि हम लोग पब्लिक लाइफ में हैं तो हम लोगों पर जजमेंट करें। ये डेफिनेटली कोई भी नॉर्मल बच्चे पे ये इम्पैक्ट क्रिएट होता है कि हम अपने फादर की, अपने ग्रैंड फादर की लेगेसी को आगे बढ़ाना चाहते हैं। वो पॉलिटिक्स से रिलेटेड नहीं होता, कोई भी प्रोफेशन हो उसमें वो एक थॉट्स ज़रूर किसी बच्चे के मन में आता है। जहाँ तक रही पॉलिटिक्स की बात, हम ये मानते हैं कि पॉलिटिक्स में डेफिनेटली किसी अच्छे या इन्फ्लुएंशियल परिवार से आन, आने का रीज़न ये हो सकता है कि हमको लोग गंभीरता से सुने, मेरा पैसेज ऑफ कम्युनिकेशन आसान हो सकता है, हम लोगों तक शायद आसानी से पहुंच सकें। पर मेरा राजनीतिक जीवन होगा कि नहीं ये जनता पर आधारित है। अगर हम राजनीति में आगे बढ़ेंगे कि नहीं और मेरा क्या होगा आगे जा कर के, ये Samastipur की जनता डिसाइड करेगी। और पॉलिटिक्स इकलौता ऐसा प्रोफेशन है जहाँ हर पाँच साल में आपको एग्ज़ाम देना पड़ता है। ऐसा नहीं होता कि आज हम हैं और हम ज़िंदगी भर एमपी रह जाएंगे, फिर हम पाँच साल बाद वापस मैदान में उतरेंगे, फिर हम वापस संघर्ष करेंगे। मतलब हर पाँच साल में आप एक एग्ज़ाम लिखते हैं। तो ये चीज़ है। और हम ये सब जब बोल रहे तो हम ये भी एक बात है जो अंडरलाइन करना चाहते हैं कि क्वालिफिकेशन इन पॉलिटिक्स को भी देखना चाहिए। हम पढ़े लिखे हैं, ऐसा नहीं है कि हम नाइन्थ फेल हैं या टेंथ फेल हैं और हम राजनीति कर रहे हैं। हम अच्छे से अपना पढ़ाई किए हैं, अच्छे कॉलेज से अपनी पढ़ाई ख़त्म की है, पूरी पढ़ाई ख़त्म की है और अभी भी पढ़ाई कर रहे हैं, पीएचडी कर ही रहे हैं हम अपना। इसके अलावा हमने एक अलग प्रोफेशन में भी काम किया है। हम ज्ञान निकेतन गर्ल्स स्कूल के निर्देशिका थे, तो ऐसा नहीं है कि हमने अपना जो अदर प्रोफेशंस होता है उसको नहीं किया है। हम कहीं और काम कर रहे थे और काम करते करते हम राजनीति में आए हैं। तो हम मानते हैं कि क्वालिफिकेशन इन पॉलिटिक्स भी देखना चाहिए और ये ज़रूर देखना चाहिए कि जो परिवारवाद उधर से हाईलाइट किया जाता है वो परिवारवाद ये होता है कि आप क्वालिफाइड नहीं है, वो परिवारवाद ये होता है कि आप हारे हुए कैंडिडेट हैं सेम एरिया से, पर आपको बार बार टिकट मिलता है।
नहीं, वो आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि आप, मुझे लगता है बिहार में आपसे ज़्यादा क्वालिफाइड कोई दूसरा उम्मीदवार नहीं है, शायद यही सच है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन सवाल ये उठता है कि एक अलग किसी भी पार्टी के एक सामाजिक कार्यकर्ता का बैकग्राउंड इस तरह का नहीं हो तो क्या वो टिकट के लिए एलिजिबल होगा क्या? और इसी बात को प्रधानमंत्री ने लाल किले से भी उठाया, लेकिन जब वो बिहार पहुंचते हैं तो उनका परिवारवाद गुम सा हो जाता है, चुप सा हो जाता है, क्योंकि आरजेडी ये आरोप लगाती है कि चिराग पासवान कौन है, shambhavi chaudhary कौन है, अरुण भारती कौन है, ये सारे परिवार के ही तो लोग हैं। एक बड़े परिवार के आने की वजह से तभी तो ये कोई कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, किसी को टिकट मिल जाता है। आप जैसे क्वालिफाइड एक आम आदमी को टिकट तो नहीं मिल सकता है, इसलिए बीजेपी परिवारवाद पे चुप रहने लगी है। क्या ये सच लगता है आप?
देखिए, हम किसी और के बारे में क्यों आ, किसी और को टिकट मिला, हम क्वालिफिकेशंस बार बार आ, आ, सब लोग कहते हैं कि चिराग भैया ने भी बार बार कहा है कि हमने उन लोगों को आगे बढ़ाया है जो शिक्षित हैं, जो पढ़े लिखे हैं और जो आगे चल के एक राजनीतिक एक्सपीरियंस हो उनको, मतलब किसी ऐसे, जैसे हम भी एक राजनीतिक परिवार से आते हैं, हम एक बैकग्राउंड से आते हैं, तो हम मानते हैं कि आ, हर टिकट को देने के पहले उन्होंने सर्वे कराया, अपने कार्यकर्ताओं से, पार्टी वर्कर्स से बात करके ही एक डिसीजन लिया है। और जब आप चुनाव के मैदान में होते हैं, जहाँ तक रही बात कार्यकर्ताओं की, तो हम ये मानते हैं कि चुनाव के मैदान में हम अपने भाषण में भी ये कहते हैं कि चेहरा हम भले ही हो सकते हैं, पर चुनाव हमेशा कार्यकर्ता मिल के लड़ते हैं। तो अगर हमारे कार्यकर्ता हमारे से सहमत नहीं हैं तो हम कभी ये चुनाव ना लड़ सकते, ना हम ये चुनाव जीत सकते हैं। और जहाँ तक रही बात की कार्यकर्ताओं को टिकट मिलती है कि नहीं, तो बिल्कुल मिलती है उनको टिकट। ऐसा नहीं है कि उन लोग को टिकट नहीं मिलता है या उन लोग को साइडलाइन कर दिया जाता है, ऐसा
नहीं। ये खास तौर पर इस बार एलजेपी रामविलास पे आरोप लग रहा है कि सारे वैसे लोगों को टिकट दे दिया गया जिन्होंने पार्टी के लिए जमीन पे काम ही नहीं किया।
नहीं, ये आरोप हमको लगता है कि गलत है, क्योंकि जहाँ तक रही बात राजेश भैया की, तो वो पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं, वो डेप्यूटी मेयर भी रह चुके हैं। अरुण भारती जी की, तो वो भी पार्टी का काम हमेशा से करते जा रहे थे। चिराग भैया हैं और वीणा देवी जी, वो भी पार्टी में रह चुकी है। हम ही एक हैं जो 25 साल के हैं, बट हम ये मानते हैं कि हम 25 साल के, हम कहीं ना कहीं से तो डेब्यू करते ही ना। अगर हम एलजेपी से नहीं करते तो हम जनता दल यूनाइटेड से करते या हम भाजपा से करते। मेरा ये कहने का मुद्दा है कि हम कोई भी और पार्टी से करते तो ये बात वैलिड रहता कि आपका तो, आप तो 25 ईयर्स की, मेरा तो एक पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन जो होता है पॉलिटिक्स में वो तो 18 ईयर्स से शुरू हो जाता है। You go, you vote, आप अपने आइडियोलॉजीज़ को आगे रखते हैं। आप ये जस्ट बिकॉज हम प्रचार उसका नहीं करते हैं सोशल मीडिया पे, उसका ये मतलब नहीं कि हम इन्वॉल्व नहीं है।
बिल्कुल पॉइंट टेकन। मेरा अगला सवाल है कि क्या आप एमपी बनना चाहती हैं, चाहे जेडीयू से मिल जाए, एलजेपी रामविलास से मिल जाए, किसी से मिल जाए?
नहीं नहीं नहीं
आप जो अभी कह रही हैं कि बस संसद तक पहुंचने का मकसद है, पार्टी कोई भी हो, फर्क नहीं पड़ता।
नहीं नहीं नहीं, हम एक एग्जाम्पल आपको दे रहे थे कि ये सिर्फ एलजेपी के लिए वैलिड नहीं है। ये अगर हम किसी भी पार्टी से खड़े होते तो ये चीज़ कोई ना कोई उठाता ही कि वो पार्टी की पार्टी नहीं है। ये हमने नहीं कहा कि हम जनता दल यूनाइटेड से लड़ना चाहते हैं या भाजपा से, हमने ये कहा कि हम कोई भी और पार्टी से खड़े होते तो ये मुद्दा बन सकता था। पर जहाँ तक रही बात कि आप कोई भी एमपी बनना है या नहीं, बट हम स्ट्रांगली लोक जनशक्ति पार्टी के साथ खड़े हैं और हम उनके जितना भी विजन है चिराग भैया का, Bihar first Bihari, Bihar first Bihari first हो, वो वो आ, महिलाओं को लेके एम वाई समीकरण हो उनका, युवा को लेकर के वो आगे बढ़ना चाहते हो, जिस तरह वो विकसित भारत और विकसित बिहार की बात करते हैं, उनके हर विजन से हम सहमत हैं और हम डट के खड़े हैं। और लोक जनशक्ति पार्टी ही हमारा फर्स्ट चॉइस था, इसलिए क्योंकि युवा हमेशा किसी युवा से ज़्यादा कनेक्ट करता है। चिराग भैया से हमारा कई वर्षों से हमारी बातचीत उनसे होती रहती थी। जब चुनाव का ऐलान हुआ तो हमने उनको कहा कि चिराग भैया हम चुनाव लड़ना चाहते हैं। और जो एक शुरू में भी हम कहते हैं, हम फिर कह रहे हैं कि जो फ्यूचरिस्टिक अप्रोच एक चिराग भैया का है युवा को लेके, महिलाओं को लेके, आप बताइए कि आ, कौन ऐसा है अभी बिहार पॉलिटिक्स में जिसने युवाओं को और महिलाओं को इतना बड़ा स्पेस दिया है?
नहीं, ये बिल्कुल सही बात है। मेरा सीधा सा सवाल है, लोग कहते हैं आप बाहरी हैं, आप बाहर से आ गई हैं, टिकट मिल गया है, बड़े घराने की बहू हैं, बड़े घराने की बेटी हैं, आपको samastipur से उतार दिया गया है और यहाँ पे लड़ाई स्थानीय वर्सेस बाहरी हो रहा है। क्या सच्चाई है? क्या ज़मीन पर लोग आपको बाहरी की नज़र से देख रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये बाहरी और स्थानीय वाला जो मुद्दा है ये सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पे चल रहा है और सोशल मीडिया पे एक हमेशा पॉलिटिक्स में एक नैरेटिव सेट करने का कोशिश किया जाता है कि सारे लोग उस नैरेटिव से अलाइन करने लगे। मेरे साथ भी यही हो रहा है कि बार बार बाहरी और भीतरी, बाहरी और भीतरी का आ, ये एक मुद्दा उठाया जा रहा है, पर एक्चुअली में ये मुद्दा है नहीं। हमारा घर samastipur में, हम पहले ऐसे प्रत्याशी होंगे जिसने चुनाव के पहले अपने क्षेत्र में घर लिया और घर में रह के घर से ऑपरेट करी। आज तक samastipur के हर प्रत्याशी होटल से ऑपरेट करते थे, हम घर से ऑपरेट करते हैं। हमारा घर samastipur में है और हम ये मानते हैं कि सायन की नानी, मतलब मेरे जो पति है उनकी नानी का घर विभूतिपुर है जो इसी जिला में पड़ता है। मेरी दादी की सिस्टर का शादी रोसड़ा जिला, रोसड़ा में हुआ है जो samastipur जिला में पड़ता है। तो हम ये मानते हैं कि ये सिर्फ एक नैरेटिव सेट करने का प्रयास हो रहा है। जहाँ तक रही बात कि आप बाहर की हैं, आप बाहर की हैं, तो हम ये बोलेंगे कि मोदी जी भी तो काशी के नहीं हैं, लेकिन उन्होंने काशी के लिए कितना काम किया है। जहाँ पे जिस तरह से उन्होंने उन्होंने वाराणसी को डेवलप किया, वाराणसी को आगे वो लेकर के चले, तो वो भी तो वाराणसी के नेटिव प्लेस, नेटिव कहते हैं नागरिक नहीं है वहाँ के। पर और ये हम एक और चीज़ बोलेंगे कि उनके दल के लोग क्या सारे उधर ही से लड़ रहे हैं जहाँ से वो जन्मे हैं? अगर आप हम पे, आप हमको ये बोल रहे हैं तो क्या आपके सारे दल के लोग वहीं से लड़ रहे हैं जहाँ पे उन्होंने जन्म लिया है कि वो कहीं और लड़ रहे हैं? उनके तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो बाहर के लड़ रहे हैं। वो एक लौते हमको लगता है कैंडिडेट होंगे जो अपने जहाँ पे उनका घर है वहाँ से वो चुनाव लड़ रहे हैं। और जहाँ तक रही बात, हमको लगता है उनको पता नहीं है कि सांसद जो विपक्ष है उनको शायद क्लियर आइडिया नहीं है कि सांसद का काम क्या होता है और सांसद की ड्यूटीज़ क्या होती हैं, कि वो बाहरी और स्थानीय को एक मुद्दा बना रहे हैं। हम तो उनको यही बोलेंगे कि चुनाव प्रचार को अपने उनको थोड़ा और बेहतर करना चाहिए और हमसे ऊपर उठ करके उनको अपना चुनाव प्रचार करना चाहिए, अपने बारे में लोगों को बताना चाहिए। प्रखंड प्रमुख रह चुके हैं, उनके पिताजी कई वर्षों से यहाँ पे मंत्री रह चुके हैं, अपने विकास के बारे में आप बात करिए। ये आप अपना पूरा इलेक्शन स्ट्रैटेजी ही आप मेरे पे बेस कर दिए हैं, ये ये क्या है मतलब?
आपके लिए थोड़ा एबनॉर्मल सा या एक अजीब सा सिचुएशन नहीं होता कि आपके पिताजी भी JDU से मंत्री, आपके विरोध में जो खड़े हैं वो भी JDU से मंत्री, आपको नहीं लग रहा कि कई बार ये बड़ी ऑकवर्ड सी सिचुएशन है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि Maheshwar Hazari अपने बेटे के लिए बैटिंग कर रहे हैं और नीतीश जी को समझ में नहीं आ रहा कि किया क्या जाए, इसलिए नीतीश जी ने ये स्टेटमेंट भी दिया है कि पार्टी के लिए जो भीतरघात कर रहा है उसके खिलाफ एक्शन लेंगे।
हाँ। हम्म।
यहाँ पर अगर कहा जाए तो दो JDU के मंत्री के बच्चे ही चुनाव लड़ रहे हैं, तो ये JDU के लिए बड़ी असामान्य सी स्थिति नहीं है।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप जब फील्ड में उतरेंगे तो हम देखें कि हमारे साथ जो हमारे दल के पांचों पार्टी हैं उनके सारे लोग हमारे साथ रहते हैं, हमारे साथ मूव करते हैं। पिछले डेढ़ महीने से हम फील्ड में और हमको एक सेकंड के लिए भी नहीं लगा है कि JDU में कहीं टूट है, क्योंकि जनता दल यूनाइटेड के जितने भी लीडर्स हैं, जितने भी लोकल नेता हैं, जितने भी वरिष्ठ नेता हैं, सारे लोग नीतीश कुमार जी को अपना पार्टी का मुखिया मानते हैं और नीतीश कुमार जी के साथ वो डट के खड़े हैं। और नीतीश कुमार जी ने ये चीज़, हमारे जो मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार जी, उन्होंने ये बात भी स्पष्ट कर दिया गया है कि जनता दल यूनाइटेड की उम्मीदवार, एनडीए की उम्मीदवार शांभवी हैं। और अगर कोई ऐसे तो कहीं भी टूट नहीं था, ये हम क्लियरली बोलना चाहते हैं कि कहीं पे भी ऐसा सिचुएशन नहीं क्रिएट हुआ था जहाँ पे जनता दल यूनाइटेड के वर्कर्स का या कार्यकर्ताओं का या पार्टी लीडर्स का मेरे पास सपोर्ट नहीं था। वो हमेशा हमारे साथ खड़े रहे हैं। एनडीए के आप एनडीए के बैठक का सारा पिक्चर्स देख सकते, वीडियोस देख सकते, सब हमारे साथ रहते, सब हमारे साथ खड़े थे।
Maheshwar Hazari आए आपके लिए प्रचार कर?
नहीं, वो नहीं आए, वो तो नेचुरल है, मतलब थोड़ा वो नहीं आए, हमने तो उनको इनवाइट भी किया था, हम तो उनका आशीर्वाद
पुत्र मोह में विचारधारा से उन्होंने समझौता कर लिया।
कर लगता तो यही है, पर ऐसे हम तो मानते हैं कि राजनीतिक धर्म आपका सबसे, अगर आप राजनीति में हैं तो आपका राजनीतिक धर्म यही कहता है कि जिस दल के आप हैं, जिस पार्टी को आप बिलोंग करते हैं, क्योंकि आपको बनाने के लिए कई कार्यकर्ता भी लगे, आपको वहाँ तक पहुँचाने के लिए पार्टी का एक बहुत बड़ा रोल है। तो अपने पार्टी से ऐसे चुनाव के समय मुकर जाना और खिलाफ में काम करना, हम उसको सही उचित नहीं मानते हैं। पर ठीक है, अब हम क्या बोल सकते हैं, हमसे बहुत बड़े हैं।
एक और सवाल आपसे करूंगा, नाइन्थ फेल आपने कहा, क्या आपको लगता है कि नाइन्थ फेल व्यक्ति के हाथ में बिहार का गवर्नेंस नहीं होना चाहिए, बिहार का बागडोर नहीं होना चाहिए? क्योंकि आपने नाइन्थ फेल कहा, आपका इशारा Tejashwi यादव की तरफ है और आप मानते हैं कि ऐसे अनपढ़ व्यक्ति के हाथ में बिहार का बागडोर नहीं होना चाहिए क्योंकि उनको अगले मुख्यमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट किया जा रहा है।
नहीं, हमको बस ये लगता है कि अगर एजुकेशन का कोई आ, कह सकते हैं ऑल्टरनेटिव नहीं होता, एजुकेशन प्रायोरिटी होता है। और अगर किसी भी बच्चे के जीवन में, जब आप, हम लोग छोटे थे तो हम लोग को तो बोला जाता था कि अगर आप पढ़ाई नहीं करेंगे तो आप मतलब you have to study, education is most important. तो ये हम मानते हैं कि अगर किसी के जीवन में आप वो पढ़ाई, ऐसा नहीं था कि वो सक्षम नहीं थे पढ़ने के लिए, वो पूरा सक्षम थे पढ़ने के लिए, उनका फैमिली उनको पढ़ा सकता था अच्छे से, उनकी पढ़ाई लिखाई कर दी, पर वो he chose not to study. ये एक चीज़ है जो देखना पड़ेगा। कई लोग सक्षम नहीं होते और शिक्षा नहीं कंप्लीट कर पाते, उनके लिए हम कुछ नहीं बोल रहे, पर जो लोग सक्षम हैं वो पढ़ाई किए नहीं है, वो कुछ किए नहीं है, उनके पास कोई विजन नहीं है। जब आप आ, एक, एक जब आप एजुकेशन में रहते, शिक्षा के क्षेत्र में रहते, आपको एक बेटर एक्सपोजर मिलता है, आपको एक बेटर तरीके से एक बेटर पर्सपेक्टिव मिलता है, जैसे जिस जिस तरह से आप चीज़ों को देखते हैं उसको समझने का भी आपको एक कैपेसिटी थोड़ा बेटर मिलता है। तो हम ये मानते हैं कि किसी ऐसे इंसान को हम पहले भी बोले थे, हम फिर कह रहे qualification in politics is very important.
तो ऐसा व्यक्ति गवर्न करने लायक नहीं है, मुख्यमंत्री बनने लायक नहीं हो सकता।
You are trying to put words in my mouth, but हम मानते हैं कि आ, हमको बस ये लगता है कि जब आपका कोई आ, आ, किसी को आप अपना नेता चुन रहे हैं, किसी को आप अपना लीडर चुन रहे हैं, किसी के नेतृत्व में आप काम करना चाह रहे हैं, नेतृत्व स्ट्रांग होना चाहिए, इंसान पढ़ा लिखा होना चाहिए, शिक्षित होना चाहिए और इंसान के पास विजन होना चाहिए, इंसान के पास आपके जो लीडर है उनके पास वो हम मान हम ये मानते हैं कि उनमें एक एक स्थिरता होनी चाहिए। और अगर वो बच मतलब स्कूल ही से नहीं किए तो मत this all this is invalid, ये हम मानते हैं।
ये आप मानते हैं। और अंतिम मेरा सवाल, महिलाओं के लिए कोई विशेष योजना आपके दिमाग में विजन है? क्योंकि महिलाओं की प्रॉब के प्रॉब्लम्स को लोग एड्रेस नहीं करते, महिलाएं ही एड्रेस नहीं कर पाती हैं।
नहीं, हम मानते हैं कि
क्योंकि देखिए महिलाओं को रिजर्वेशन दिया गया, लेकिन आप टिकटों का बंटवारा देखें तो कितनी कम महिलाएं चुनाव में उतरी हैं।
हाँ, कम है इस बार। मतलब हम मानते हैं कि पहले से डेफिनेटली इम्प्रूव किया है सिचुएशन। हम अपनी पार्टी के लिए बोल सकते हैं, हमारी पार्टी ने चालीस प्रतिशत अपना सीट जो कोटे का है वो महिलाओं को दिया है, जो एक्चुअल नेशनल लेवल रिजर्वेशन से भी ज़्यादा, नेशनली थर्टी थ्री परसेंट का मांग हुआ है विमेन रिजर्वेशन में, पर हमारी पार्टी ने चालीस परसेंट दिया है अपने कोटे का। तो ये हम मानते हैं कि ये एक गुड साइन है, ये हम विकास की ओर जा रहे हैं। जहाँ तक रही बात महिलाओं के योजनाओं के बारे में, तो हमने बार बार कहा है कि हम महिलाओं को रोज़गार और स्वरोज़गार, युवाओं को और महिलाओं को रोज़गार और स्वरोज़गार देना चाहते हैं। और रोज़गार तो जब इन्वेस्टमेंट आएगा, कंपनीज आएंगी, रोज़गार बढ़ेगा ही, पर साथ ही महिलाओं को स्वरोज़गार का भी अपॉर्चुनिटी मिले। मुद्रा लोन है हमारे पास जिसकी राशि बीस लाख रुपए, वो हम ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं तक पहुंचा पाएँ। महिलाओं के लिए जो हमारी युवा लड़कियां हैं उनके लिए हम एक पॉलिटेक्निक कॉलेज भी खोलना चाहते हैं, क्योंकि हम ये मानते हैं कि जब आप टेक्निकल कोर्सेज में ट्रेन करते हैं तो आपका जो आ, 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 कह सकते हैं नौकरी लगने का संभावना है वो बढ़ जाता है। तो उसके लिए भी हम बहुत ज़्यादा वोकल हैं। बार बार हमने कहा है कि एक पॉलिटेक्निक कॉलेज की आवश्यकता है। कुशेश्वर स्थान हमारे संसदीय क्षेत्र में पड़ता है, वहाँ पे एक डिग्री कॉलेज नहीं है। वहाँ की महिलाओं की, लड़कियों की मांग है कि हमें डिग्री कॉलेज मिले, क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रैवल करके लड़कियाँ पढ़ने जाएँ ये आ, नहीं हो पाता है कभी। तो वो भी एक हमारे पास मुद्दा है महिलाओं के लिए स्पेसिफिकली। तो ये सारा रीजन है जहाँ पे हम काम करना चाह रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा महिला को हम सशक्त बना पाए, आर्थिक उनकी स्थिति को हम इम्प्रूव कर पाए, हम इसके लिए काम करना चाहते हैं।
अंतिम दो सवाल। एक सवाल ये कि क्या यहाँ पे ये मुद्दा बनता हुआ आपको दिखाई पड़ रहा है, महंगाई, बेरोजगारी, क्योंकि आरजेडी बार बार एनडीए को इन मुद्दों पर घेरना चाहती है और कल से एक नैरेटिव बहुत ज़्यादा सेट हुआ है कि ओबीसी का रिजर्वेशन छीना जा रहा है। एनडीए की तरफ से ये बात की जा रही है क्योंकि कर्नाटक में मुसलमानों को रिजर्वेशन दिया गया।
हाँ, पर ये ये लालू यादव जी ने भी कहा है कल कि मुसलमानों को आरक्षण, जो कि हम मानते हैं कि हमारे बाबा राव अंबेडकर के आइडियोलॉजी के ही खिलाफ है। उन्होंने सबसे पहले बोला था कि धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं मिलना चाहिए इससे, और बार बार ये इंडिया अलायंस वाले लोग होते हैं जो धर्म के नाम पे बंटवारा करना चाहते हैं, क्योंकि हम जब हमारी एनडीए की सरकार रहती तो कोई भी योजना जो होती है वो धर्म के आधार पर नहीं होती है। कोई भी जो लाभार्थी होते हैं वो ऐसा नहीं देखा जाता है कि हमारा लाभ सिर्फ हिंदुओं को मिले, वो सबको मिलता है। और इनफैक्ट जब हम फील्ड में रहते हैं तो हम मानते हैं कि हमको जो हर धर्म के लोग से हमें प्यार और आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है और हम सबके बीच में जा रहे हैं। तो ये सिर्फ एक एक कह सकते हैं कि चुनाव का समय है, लोग कुछ भी बोलते जाते हैं, करते जाते हैं, तो ये उसी का एक पार्ट है।
अब अंतिम सवाल, कितने घंटे आप चुनाव प्रचार करती हैं और इस दरमियान क्या खाती हैं? क्योंकि आप बहुत एनर्जेटिक दिख रही हैं, इतना लंबा कैंपेन चला फिर भी आप मुस्कुरा रही हैं, चिलचिलाती धूप है, गर्मी है, तो क्या कैसे मैनेज करती हैं?
नहीं देखिए, हम मुस्कुराते इसलिए रहते क्योंकि हम अगर थोड़ा भी चिंता में आएंगे तो हमारे जितने भी कार्यकर्ता अभी फील्ड में हैं वो भी चिंता में आ जाएंगे। और जब भी हम उनसे मिलते हैं या जब भी हम आ, आ, किसी से भी मिले, हम चाहते हैं कि हम मुस्कुरा के मिले, हम अच्छे से मिले, आ, क्योंकि उससे बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट होता है। मेंटली भी आपको जो सामने जिनसे आप बात करें, मेंटली भी वो भी अच्छा रहते हैं, वो भी फ्रेश फील करते हैं। और हम मानते हैं मुस्कुराहट हमेशा बिखेरते रहना चाहिए, जहाँ भी जाइए आप मुस्कुराहट फैलाते रहिए। चौदह पंद्रह घंटे हम लगभग फील्ड में रहते हैं और उसके बाद अगर कभी कोई मीटिंग वगैरह लेना हुआ तो एक दो
तो इस दरमियान खाना खाना पीना कैसे मैनेज होता है?
घर से हम खा के निकलते हैं भरपेट खाना, और लंच हम अपने कार्यकर्ताओं के साथ करते हैं, जहाँ भी जाते हैं उनके साथ जो भी बना होता है वो उनके साथ खाते हैं। और फिर रात में आते हैं तो डिनर खाते हैं, नॉर्मल घर का खाना खाते हैं, दाल चावल सब्ज़ी जो बनता है देसी घर में वही हम।
और सुबह कितने बजे कैंपेन के लिए निकलती हैं?
नौ बजे हम अप्रॉक्सीमेटली निकल जाते हैं, रात में दस बजे साढ़े दस बजे तक प्रयास रहती है कि आ जाएं, पर कभी-कभी हम लोग बारह बजे भी लौटे।
चलिए, तो आपका TV9 से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। आपने TV9 से लंबी बातचीत की और तमाम मुद्दों पर गहराई से बातचीत की, इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थी shambhavi chaudhary, 25 साल की शांभवी, बहुत एनर्जेटिक हैं, तमाम सवालों का जवाब बहुत गंभीरता से देती हैं, चाहे पॉलिटिकल इश्यूज़ हों चाहे सोशल इश्यूज़ हों। और जो इनके ऊपर दो आरोप लग रहा है कि ये बाहरी हैं, उसका भी इन्होंने जवाब दिया, और साथ ही साथ परिवारवाद को लेकर के इन्होंने बहुत साफ तौर पर कहा कि परिवारवाद को किस तरीके से देखा जाना चाहिए और उस फ्रेम में ये आती नहीं है। बहरहाल samastipur की जनता को तय करना है कि ये किस लायक हैं, किस तरीके से यहाँ की जनता की मदद कर सकती हैं, किस तरीके से ये यहाँ की जनता के लिए भलाई कर रही कर सकती हैं। लेकिन फिलहाल इनसे बातचीत के बाद एक बात बहुत साफ नज़र आता है कि 25 साल की shambhavi chaudhary के विज़न में बहुत कुछ है। वो अपने दादा की तरह, पिता की तरह बहुत कुछ करना चाहती हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि 4 जून को आने वाला परिणाम क्या इनके लिए संसद का रास्ता तय करेगा, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा। इसलिए अपने साथी जेरी और अंकित मिश्रा के साथ TV9 के लिए पंकज कुमार, धन्यवाद, नमस्कार।